केंद्र सरकार के हिट एंड रन कानून के विरोध का व्यापक असर देखने को मिल रहा है। हड़ताल के दूसरे दिन ट्रांसपोर्ट की दिक्कत के साथ ही लोगों के सामने पेट्रोल की भी समस्या खड़ी हो गई है। वाड़ी शहर के पेट्रोल पंपों पर तेल भरवाने के लिए भारी भीड़ उमड़ रही है। वाड़ी शहर में दो पेट्रोल पंप पर पेट्रोल खत्म हुआ तो तीसरे पेट्रोल पंप पर भीड़ उमड़ पड़ी।
स्थिति यह है कि पेट्रोल भरवाने के लिए सड़क तक लंबी कतार लगी हुई है। कंट्रोल वाड़ी के इंडियन ऑयल पेट्रोल पंप पर सुबह से शाम तक भीड़ उमड़ी पड़ी थी। स्थित इंडियन ऑयल पंप में ज्यादा से ज्यादा गाड़ियां पेट्रोल डीजल भरवाने आए थे। इसी के बराबर एचपी पेट्रोलियम और भारत पेट्रोलियम का स्टॉक खत्म होने से पंप के बाहर बोर्ड लगा दिया। हिट एंड रन कानून के विरोध में चक्का जाम होने से हड़ताल के कारण स्टॉक पंपों तक नहीं पहुंच रहा। नागरिकों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ चालकों का कहना है कि जब तक केंद्र सरकार इस नए कानून को रद्द कराने का ऐलान नहीं करती, वह काम पर नहीं लौटेंगे। चालकों के हड़ताल पर चले जाने से पंपों से तेल और गैस की सप्लाई पूरी तरह से बंद हो गई है। चालकों की हड़ताल इसी तरह जारी रही तो पूरे शहर में पेट्रोल, डीजल, केरोसिन का संकट गहरा हो सकता है। वहीं दूसरी ओर नागरिकों का कहना है कि चालक बिना सूचित किए हड़ताल पर गए हैं। चालकों को पहले इस संबंध में लेटर देना चाहिए था। लोग काम व्यवसाय छोड़कर पेट्रोल पंप पर कतार में खड़े हुए हैं और पेट्रोल भरने की राह देख रहे हैं। इस संदर्भ में ट्रांसपोर्ट संगठन के संस्थापक अध्यक्ष नरेंद्र मिश्रा से पूछने पर उन्होंने बताया कि ड्राइवरों की जंग की शुरुआत हो चुकी है। पेट्रोल टैंकरों के ड्राइवर भी हड़ताल पर उतरे हैं। का असर आम आदमियों को झेलना पड़ने वाला है। सरकार जागरूक होकर काला कानून वापस ले। लोग सड़कों पर उतर के गाड़ियों को धक्का मारते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे आम आदमियों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। स्थिति बिगड़ते जा रही है। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से संवाददाता की रिपोर्ट।